नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Abhishek Rajak में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि सिद्धार्थनगर यूनिवर्सिटी का जो सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर का एग्ज़ाम होगा वो किस पैटर्न पर होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा या थ्योरी टाइप होगा, इसी के बारे में हम बात करेंगे। क्योंकि आप सभी का बहुत कमेंट आ रहा था कि सर इस पर एक कंप्लीट वीडियो बनाइए। तो चलिए जान लेते हैं कि आपका एग्ज़ाम किस बेस पे होगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज से लगभग एक हफ्ते पहले सिद्धार्थनगर यूनिवर्सिटी द्वारा एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके बताया गया कि आपका एग्ज़ाम कब से स्टार्ट होगा और कब तक आपका रिजल्ट आएगा और आपका जो एग्ज़ाम है वो किस बेस पे होगा। तो चलिए उस नोटिफिकेशन को हम ऑन कर लेते हैं, उसके बाद आपको पूरी डिटेल को बताते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये वही नोटिफिकेशन है जो Siddharth University द्वारा 18 जून को आउट किया गया था। तो इसमें साफ-साफ शब्दों में बताया गया था कि आपका एग्ज़ाम किस बेस पे होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले बताया गया था कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 14 जुलाई से स्टार्ट होगा और 10 अगस्त को ख़त्म होगा। और ये मतलब इसके पैटर्न के बारे में भी बताया गया था कि किस आधार पर आपका एग्ज़ाम होगा। तो चलिए यहाँ से हम बता देते हैं पढ़ के इसको। एकदत्त समस्त संबंधित महाविद्यालयों को सूचित किया जाता है कि अपर सचिव उत्तर प्रदेश राज्य उच्च शिक्षा परिषद लखनऊ के पत्रांक संख्या इतने में दिनांक 8 जून 2021 द्वारा प्राप्त निर्देश और परीक्षा समिति की बैठक के अनुसार 18 जून में लिए गए निर्णय के अनुसार बीए, बीएससी एवं बीकॉम द्वितीय वर्ष एवं तृतीय वर्ष, बीएससी कृषि द्वितीय वर्ष, तृतीय वर्ष एवं अंतिम वर्ष एमए व एमकॉम के अंतिम वर्ष की परीक्षाएं पूर्व में निर्धारित केंद्रों पर पूर्व प्रचलित परीक्षा पद्धति के अनुसार जारी किए गए प्रवेश पत्र के आधार पर होगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं साफ-साफ शब्दों में ये लाइन काफ़ी महत्वपूर्ण है, जहाँ पे बताया गया है पूर्व में निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर और पूर्व प्रचलित परीक्षा पद्धति के अनुसार जारी किए गए प्रवेश पत्र के आधार पर होगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं साफ-साफ शब्दों में बताया गया है कि इससे पहले आपका जिस प्रकार पेपर होता है उसी प्रकार होगा और जिस प्रकार आपका सेंटर लिस्ट आ गया था, जो इससे पहले सेंटर लिस्ट आया था उसी के आधार पर और होगा और एडमिट कार्ड भी आपका वही सेम ही रहेगा। तो यहाँ पर साफ-साफ शब्दों में यही कहा जा रहा है कि पूर्व प्रचलित मतलब जिस प्रकार पहले आपका एग्जाम होता था उसी के अनुसार आपका इस वर्ष भी एग्जाम कराया जाएगा सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर वालों का। तो यहाँ पे मैं साफ-साफ आपको बता दे रहा हूँ कि आपका जो एग्ज़ाम है वो पुराने पैटर्न पे ही होगा और ना कि ऑब्जेक्टिव टाइप पे होगा। तो हो सकता है आपका अब डाउट क्लियर हो गया होगा। तो जैसे ही इसका टाइम टेबल आता है तो फिर हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।